नमस्कार, Ghamasan Health टिप्स में आप सभी का स्वागत है। सावधान हो जाइए, यूरिन रोकना आपको महंगा पड़ सकता है। हो सकती है आपको गंभीर बीमारियां। यूरिन रोकने से कई खतरनाक बीमारियां पैदा होती हैं, जिसमें किडनी से संबंधित रोग, ब्लैडर, लीवर और यूट्रस संबंधी रोग भी शामिल हैं।
आपने हर किसी से सुना होगा कि पानी ज़्यादा पीना चाहिए, सेहत के लिए ये लाभकारी होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं पानी ज़्यादा पीने के बाद टॉयलेट भी उतनी ही आती है, लेकिन अगर उसे रोक लिया जाए तो ज़्यादा देर तक तो आपको गंभीर बीमारियों का सामना भी करना पड़ सकता है। बता दें कि यदि आप रास्ते में या किसी अन्य काम में इतना ज़्यादा बिजी हैं कि आप बहुत देर से यूरिन रोक कर बैठे हैं तो आपको ज़रा संभल जाना चाहिए, क्योंकि ये आदत आपको काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ सकती है। लेकिन ज़्यादा देर तक यूरिन रोकने से ब्लैडर पर दबाव बढ़ जाता है और ये दर्द की वजह बन सकता है। ये दर्द किडनी तक भी पहुंच सकता है। ऐसी स्थिति में पेशाब करने के बाद भी दर्द से राहत नहीं मिल पाती, क्योंकि यूरिन रोकने की वजह से होने वाले दर्द को जाने में कुछ टाइम लगता है। इसलिए अभी से सावधान हो जाएं और टाइम you पर यूरिन करें। असल में यूरिन रोकने से कई खतरनाक बीमारियां पैदा होती हैं, जिनमें किडनी से संबंधित रोग, ब्लैडर, लीवर और यूट्रस संबंधी रोग शामिल हैं। आज हम डायबिटीज़ रोगियों के लिए यूरिन रोकने के नुकसान आपको बताने जा रहे हैं। यूरिन का काफ़ी देर तक रोकना किडनी की बीमारी का कारण बनता है। हर व्यक्ति के शरीर में दो किडनी होती है और दोनों का स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अक्सर दो मिनट से ज़्यादा यूरिन रोकते हैं तो समझ लें कि आपकी किडनी कभी भी खराब हो सकती है। बार बार यूरिन रोकना ब्लैडर के साइज़ को बढ़ा देता है और मांसपेशियों में खिंचाव भी हो सकता है। फिर ये परेशानी गंभीर रूप भी ले सकती है, जिसके बाद सर्जरी की ज़रूरत भी पड़ सकती है। यूरिन रोकने की वजह से यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन का भी डर रहता है, क्योंकि पेशाब नहीं करने से बैक्टीरिया को बढ़ने का मौका मिल जाता है, जिससे ये ब्लैडर के अंदर तक पहुंचने के चांसेस होते हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.